हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you are all good. तो आज हम फिर से आपके लिए एक application लेकर आए हैं जो है application for change of section, यानी आपको अपनी जो सेक्शन है क्लास का उसको चेंज करके किसी और सेक्शन में जाना है और आपको ये application अपने स्कूल में सबमिट करनी है। ये application भी क्लास 3rd से लेकर 6 तक के सभी बच्चों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है एंड अक्सर आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलती है। ये हम इंग्लिश में लेकर आए हैं और साथ में इस video के वोकेबलरी भी लेकर आए हैं, जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट वर्ड यूज़ हुए हैं उनकी हम hindi में आपके लिए ट्रांसलेशन लेकर आए हैं, जो आपकी आने वाली क्लासेस में आपकी वोकेबलरी भी इम्प्रूव होगी और काफ़ी हेल्पफुल होगा आप सभी के लिए। तो friends, my name is Duggal and you are watching Duggal Education. तो चलिए इस video को भी शुरू करते हैं आप सभी के लिए। तो सबसे पहले आपको जब ये शुरू करना है तो सबसे पहले आपको लिखना है लेफ्ट हैंड साइड पर टू, फिर लिखना है आपको the principal, फिर आपको अपने स्कूल का नाम लिखना है। जैसे हमने यहाँ पर लिखा है गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल, तो जो भी आपके स्कूल का नाम है वो आप यहाँ पर लिख देंगे कि मेरे स्कूल का नाम ये है। उसके बाद हमने यहाँ पर लिया है, ये कहाँ पर है, ये चंडीगढ़, तो जहाँ पर होगा वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद आपको अगर आपके principal सर हैं तो आपको लिखना है रिस्पेक्टेड सर, और अगर मैम है तो आपको लिखना है रिस्पेक्टेड मैडम। चलिए आगे देखते हैं कि आगे आपको क्या लिखना है। अब आपको application में बताना है कि आप अपना जो सेक्शन है उसे क्यों चेंज करना चाहते हैं, कि यानी वहाँ पर आपका कोई फ्रेंड है जो आपके लोकेलिटी में रहता है और उसके साथ आप काम करते हैं, ये सभी आपको यहाँ पर बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं। I beg to say that, यानी मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, I read in section B, कि मैं सेक्शन बी में पढ़ता हूँ। My friend reads in section C, और जो मेरा दोस्त है वो कहाँ पर है, वो सेक्शन सी में पढ़ता है। We live in the same colony, हम दोनों एक ही कॉलोनी में रहते हैं। वी स्टडी टुगेदर, और हम साथ में पढ़ते हैं। Kindly change my section from B to C, कृपया करके आप मेरा जो सेक्शन है क्लास का उसे चेंज करके बी से सी में करें ताकि हम अपना होमवर्क और आना जाना साथ में कर सकें। उसके बाद आपको ये application ख़त्म करना है। ख़त्म करने के लिए आपको क्या लिखना है, I shall be thankful to you for this act of kindness, आपकी इस दया के कारण मैं आपका हमेशा धन्यवादी रहूँगा। उसके बाद आपको क्या लिखना है, आपको ख़त्म करनी है लेफ्ट हैंड साइड से ही योर्स ऑबिडेंटली, आपको अपना नाम लिखना है। जैसे हमने यहाँ पर लक्ष्य लिया है, आप अपना नाम लिख देंगे। उसके बाद अपनी क्लास लिख देंगे, जो भी आपकी क्लास है 3rd 4th 5th 6th, और आपको अपना रोल नंबर मेंशन करना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर जो जिस दिन आप ये लेटर लिखेंगे वो डेट आपको यहाँ पर मेंशन करनी है बच्चों। चलिए वोकेबलरी देखते हैं आपकी कि वोकेबलरी जो हमने आपके लिए ली है वो क्या-क्या है। सबसे पहले है आपका रिस्पेक्ट। रिस्पेक्ट का मतलब है सम्मान। उसके बाद बेग, यानी आप निवेदन करते हैं, यानी कुछ कहना चाहते हैं तो वो निवेदन करना है।
उसके बाद फ्रेंड होता है दोस्त, उसके बाद लिव है रहना, टुगेदर साथ में, काइंडली कृपया, काइंडनेस दया और चेंज बदलना। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। रिस्पेक्ट सम्मान, बेग निवेदन करना है, फ्रेंड दोस्त, लिव रहना, टुगेदर साथ में, काइंडली कृपया, काइंडनेस दया और चेंज बदलना। तो बच्चों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Duggal Education को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कीजिए ताकि आपको हमारे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहें। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye. Thank you so much for watching this video.